हेलो Students, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आई है CBSE की वेबसाइट पर, ऑफिशियल वेबसाइट पे cbse.nic.in पे जाके आप चेक कर सकते हो। तो इस पूरे नोटिफिकेशन, बहुत ही क्लास ज्यादा पेज का नोटिफिकेशन है, तो इस पूरे नोटिफिकेशन में क्या-क्या है आप सबको बताऊंगा और हर एक स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो विदाउट स्किप करें आप इसको पूरा वीडियो देखना। जो भी क्लास, अ, कॉमर्स के स्टूडेंट हो, चाहे साइंस के, चाहे आर्ट्स के, किसी भी सब्जेक्ट के, किसी भी, अ, स्ट्रीम के स्टूडेंट हैं, उन सब के लिए जिनका पेपर क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए है, जिनका पेपर होने वाला है एक जुलाई से पंद्रह जुलाई के बीच, उन सब के लिए बहुत ही अच्छी अनाउंसमेंट है। आ, उन सब के लिए जो किसी दूसरे स्टेट में जा चुके हैं, मैं बता चुका था उनके लिए पहले ही कि वो अपना सेंटर चेंज कर सकते हैं। दूसरी बात, जो CBSE है इस बार अपने ही स्कूल में आपका जहां सेंटर था वहां पेपर नहीं होगा, आपका अपने ही स्कूल में पेपर होगा, लेकिन आप चाहो तो उसको चेंज कर सकते हो। और जो भी क्लास ओपन से पढ़ रहे हैं, जो मतलब कि प्राइवेट कैंडिडेट्स हैं, ठीक है, या जो भी बाकी ओपन के जितने भी स्टूडेंट हैं, उन सबके लिए क्लास ये नोटिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलो शुरू करते हैं इस नोटिफिकेशन को, एक करके सारे पॉइंट्स को समझना, एक भी पॉइंट मिस मत करना, क्योंकि एक भी पॉइंट मिस किया तो आपको बाद में बहुत पछताना पड़ सकता है। काफी चेंजेस हुए हैं। तो नोटिफिकेशन में देखो सबसे पहली बात क्या है, आपका जो पेपर होगा वो एक जुलाई से पंद्रह जुलाई तक बी, के, मतलब कि के बीच होगा। डेट शीट आपको सबको मिल चुकी है, डेट शीट वही रहने वाला है, उसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा, CBSE ने डिक्लेयर कर दिया है। दो बातें इन्होंने फोकस की है। पहली बात कि examination would now be conducted in the respective school, आपके स्कूल में ही एग्जामिनेशन होगा, ना कि आपके जो सेंटर अभी तक आपने जो पेपर दिए हैं अठारह तारीख से पहले जो पेपर आपने दिए हैं अभी तक, वहां पे जहां पेपर दिए थे वहां नहीं होगा, जहां पे आपका स्कूल है वहां होगा। अब बच्चों की समस्या यह है कि हम जो है वो अपने गांव आ गए या कहीं और शिफ्ट हो गए तो हम पेपर कैसे देंगे, तो उन सबके लिए भी CBSE ने सोचा है, आगे जाके समझना। तो पहली बात यह है कि आप अपने स्कूल में पेपर दोगे, ठीक है, आपको दूसरे जगह पेपर देने की जरूरत नहीं है। दूसरी चीज, CBSE will allow to change the examination centre. अगर आप चाहो तो एक डेट आपको दी जाएगी, अभी उस डेट के अंदर आप अपना एग्जामिनेशन सेंटर जो है वो चेंज कर सकते हो। समझ रहे हो बात को? किसके लिए है? जिन्होंने अपना डिस्ट्रिक्ट चेंज कर दिया है, यानी जो अभी कहीं और शिफ्ट हो गए लॉकडाउन में, या उसके लॉकडाउन के अंदर आप कहीं और चले गए, किसी और दूसरे डिस्ट्रिक्ट में चले गए, अपने गांव चले गए, कहीं भी आप चले गए, तो आप चाहो तो अपना सेंटर चेंज कर सकते हो। तो कैसे चेंज करना है, प्राइवेट कैंडिडेट्स के लिए न्यूज आ चुकी है, तो वो लोग टिके रहना, एंड तक बताऊंगा आपको। According to the following is being notified herewith. तो क्या क्या पॉइंट्स है? सबसे पहली बात जो है, एग्जामिनेशन जो होगा वो पंद्रह एक से लेकर पंद्रह तारीख तक के बीच होगा, ये तो जानते थे आप। Nodal examination centre in each district, हर जिले में जहां पे CBSE के स्कूल होंगे, ध्यान रखना सिर्फ उन्हीं जिले में जहां स्कूल होगा। वन स्कूल will fix, एक स्कूल को नोडल एग्जामिनेशन सेंटर बनाया जाएगा जहाँ से जो दूसरे डिस्ट्रिक्ट में चले गए बच्चे, वहाँ पे वो लोग पेपर दे पाएँगे। समझ रहे हो बात को? यानी कि आप जो बच्चे अपना एग्जामिनेशन सेंटर चेंज करेंगे, जिस भी डिस्ट्रिक्ट में वो डालेंगे, उस डिस्ट्रिक्ट में एक स्कूल रखा जाएगा CBSE का, वहाँ पे उन बच्चों का पेपर होगा। यानी कि वो किसी और स्कूल के स्कूल के अंदर नहीं चले जाएँगे। अगर एग्जामिनेशन सेंटर चेंज कर रहे हैं, उनके लिए वहाँ पे एक अलग से स्कूल रिजर्व किया जाएगा, उसको बोलेंगे नोडल एग्जामिनेशन सेंटर, और वहाँ पे उन बच्चों का पेपर होगा। क्लियर है यहाँ तक? और एलिजिबिलिटी जो है कौन कौन चेंज कर सकता है, जो रेगुलर कैंडिडेट है वो अपना सेंटर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और जैसे कुछ बच्चे हॉस्टल में रहते हैं, कुछ बच्चों को स्पॉन्सर किया है स्टेट गवर्नमेंट ने, या क्लास वो अपना डिस्ट्रिक्ट छोड़ के कहीं भी चले गए हैं विद इन इंडिया, तो वो चाहे तो अपना सेंटर चेंज कर सकते हैं। जो प्राइवेट कैंडिडेट्स हैं वो भी चाहें तो रिक्वेस्ट देकर अपना सेंटर चेंज कर सकते हैं। लेकिन आपको सेंटर चेंज करने की जरूरत क्यों है? अब वो बच्चे बोलेंगे कि सर जो हम लोग पहले से पेपर दे रहे थे प्राइवेट कैंडिडेट, सब सब सुन लो, बहुत बच्चों ने क्वेश्चन पूछा, प्राइवेट कैंडिडेट्स वालों का एग्जामिनेशन वही होगा जहाँ उनका एग्जामिनेशन अभी हो रहा था। ध्यान रखना, प्राइवेट कैंडिडेट्स का जो सेंटर अभी उनको अलॉट किया गया था वही उनका पेपर होगा। समझ गए प्राइवेट कैंडिडेट्स वाले, तो वही आपका पेपर होगा। और अगर आपने डिस्ट्रिक्ट चेंज कर दिया है तो आप रिक्वेस्ट डाल दो, तो आपका पेपर फिर उस जिले के नोडल एग्जामिनेशन सेंटर पे हो जाएगा। और क्लास टाइम अब मैं बता दूँगा वो कब तक आपको आपका पता पड़ जाएगा पेपर कहां पे, सब कुछ बताऊँगा, पूरा एंड तक देखना, काफी बड़ी है, इसको समझना पड़ेगा अच्छे से। तो कंडीशन क्या है, देखो आप सेम डिस्ट्रिक्ट में अगर हो तो आप चेंज नहीं कर सकते। अगर आप गौतम बुद्ध नगर में हो तो आप अपना डिस्ट्रिक्ट चेंज नहीं कर सकते। अगर किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट में चले गए आप, वहाँ जाकर आप चेंज कर सकते हो, रिक्वेस्ट डाल सकते हो। ठीक है क्लास, नेशनल कैपिटल टेरिटरी यानी कि जो दिल्ली के बच्चे हैं वो तो क्लास दिल्ली को एक ही डिस्ट्रिक्ट माना जाएगा, तो दिल्ली के बच्चे तो वो चेंज नहीं कर पाएँगे, दिल्ली के बच्चों को ये बिल्कुल भी परमिशन नहीं है। क्लियर है यहाँ तक? और और इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है क्लास की, ध्यान रखना कि change in examination centre will allowed only in the district in which the applicant has shifted to. जहाँ पे शिफ्ट किया गया है आपका, सिर्फ वहीं जहाँ अभी आप रहते हो, जहाँ शिफ्ट कर गए, वहीं पे ही आप अपना स्कूल चूज कर सकते हो। क्लियर है क्लास यहाँ तक? वो भी उस डिस्ट्रिक्ट में जहाँ पे आपका CBSE स्कूल होगा। अगर किसी डिस्ट्रिक्ट में आप ऐसी जगह, आप ऐसे जिले में रहते हो जहाँ कोई CBSE एफिलिएटेड स्कूल ही नहीं है, मतलब जो CBSE का एफिलिएशन वाला स्कूल है ही नहीं, तो आपके आसपास का जो डिस्ट्रिक्ट होगा जहाँ वो स्कूल होगा, वहाँ पे जब क्लोज डिस्ट्रिक्ट होगा वहाँ पे आपको सेंटर मिल जाए, मिल जाएगा। और जो कंटेनमेंट जोन है क्लास, वहाँ किसी भी एग्जामिनेशन सेंटर को फिक्स नहीं किया जाएगा, तो घबराने की जरूरत नहीं है, किसी भी बच्चे को घबराने की जरूरत नहीं है। मैं आपको एक डेट बताऊँगा अभी जो इन्होंने दिया है, उस डेट के अंदर आप चाहो तो अपना क्लास चेक कर सकते हो कि आपका एड्रेस कहाँ पे है, आपको पेपर कहाँ देना है, आपका जो, आपके पास जो एडमिट कार्ड है उससे आप चेंज, चेक कर सकते हो कि आपका एग्जामिनेशन सेंटर एक्चुअली में कहाँ अलॉट हुआ है। टाइम रहते लगभग पंद्रह दिन पहले ही चेक कर लोगे आप। प्राइवेट कैंडिडेट, मैं बताऊँगा डेटा भी आगे जाके, जो सेकंड चांस कंपार्टमेंट का दे रहे हैं, जो पिछले साल फेल हो गए थे बच्चे, या इंप्रूवमेंट दे रहे हैं, additional subject female candidate of Delhi, visually impaired candidates, या फिर क्लास पत्राचार विद्यालय। सुन लो बच्चों, बहुत पूछ रहे थे आप लोग, यहाँ पे बता रहा हूं आपको, आपके पेपर वही होगा जहां पहले हो रहा था, लेकिन अगर आप चेंज करते हो, who have not shifted their district to examination centre to any other district in India will require to appear in the examination from the allotted examination centre from where they have appeared earlier. यानी कि 18 मार्च से पहले जहां पेपर देने जा रहे थे आपका सेंटर वही है, यानी कि आपका जो पहले था वही है सेम, लेकिन फिर भी चेंज करना चाहो तो चेंज कर सकते हो अगर आप किसी दूसरे जिले में गए हो तो। ठीक है क्लास, यहां तक ये आपको यहाँ पे मैं आपको दे दूंगा अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप पूरा का पूरा पढ़ लेना। वैसे मैं जो बता रहा हूं आपको that's enough, अब आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है। रिक्वेस्ट कैसे डालना है ध्यान रखना, जो बच्चे चेंज कराना चाहते हैं वो अपने स्कूल से कांटेक्ट करें। वैसे स्कूलों को जिम्मेदारी दी गई है कि वो खुद आपसे कांटेक्ट करें, लेकिन स्टिल अगर आप चाहते हो चेंज कराना तो आप एक बार अपने स्कूल से पूछ लो, वो आपको सारा प्रोसेस समझा देंगे। क्लियर है यहां तक? अदरवाइज मैं बाद में इसके ऊपर एक वीडियो अपलोड कर दूंगा। CBSE will accept request of the candidates to change in the examination only. ध्यान रखना, कहीं और कंप्लेन करने की, ऑफिशियल साइट पे जाके मेल करने की, कॉल करने की कोई जरूरत नहीं, सिर्फ अपने स्कूल से बात करो। जो भी आपका स्कूल है आप उससे बात करो कि मुझे आपके स्कूल में पेपर नहीं देना, मैं दूसरे जिले में आ चुका हूं तो मुझे यहां पेपर देना है, तो मुझे क्या प्रोसेस करना है, वो आपको आसानी से बता देंगे। It will be the responsibility of school. ध्यान रखना, CBSE ने कहा है स्कूल की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपने बच्चों से कॉन्टैक्ट करे। तो उम्मीद है कि CBSE आपके पास, सॉरी स्कूल से आपके पास फोन आ जाएगा कि आपको एग्जामिनेशन सेंटर चेंज करवाना है या नहीं कराना। स्कूल जो, जो यूज करेगा क्लास ई परीक्षा पोर्टल यूज करेगा on CBSE website providing desired information. तो ये सारी चीजों के लिए ई परीक्षा पोर्टल जो है वो CBSE का यूज किया जाएगा। क्लियर है? अब देखो ऑफिशियल स्कूल कहां कहां पे नहीं है ये बता दिया क्लास, तो यहां पे तो आप एग्जामिनेशन सेंटर देने की सोचना भी मत, अलग अलग स्टेट है, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट है, तो इन सब जगह तो आप बिल्कुल मत सोचना क्योंकि यहां पे CBSE का कोई रजिस्टर्ड स्कूल, एफिलिएटेड स्कूल नहीं है। क्लियर है क्लास यहां तक? और आपको आसपास के जगह मिलेगा, उसके आसपास के जिले में जो है मिलेगा। No request for change in exam centre should be sent to CBSE directly. आप डायरेक्टली प्लीज CBSE को मेल या रिक्वेस्ट मत डालना, वो डायरेक्टली क्लास नहीं होगा, आपके स्कूल से ही होगा। जो प्राइवेट कैंडिडेट है, सुन लो, candidate appearing the second chance of compartment, failure of previous year, improvement of performance, addition subject हो, चाहे कोई भी क्लास बाकी अदर हो, who have shifted from exam centre to any other district in India can also apply on the, uh, also apply on the class link. इस लिंक पे क्लास यहाँ पे यानी कि व्यक्तिगत परीक्षार्थी ऑन the board website, और आप मोबाइल ऐप यूज कर सकते हो क्लास परीक्षा सुविधा। ध्यान रखना परीक्षा सुविधा मोबाइल ऐप है, आप इसको डाउनलोड करके अपना एग्जामिन सेंटर चेंज कर सकते हो। अब सुनो, स्कूल जो बच्चे रेगुलर जाते हैं स्कूल, उनका तो स्कूल से कॉल आ जाएगा, नहीं तो वो स्कूल पे रिक्वेस्ट कर देंगे। लेकिन जो प्राइवेट कैंडिडेट है क्लास, वो मोबाइल ऐप परीक्षा सुविधा डाउनलोड कर लेना, मोबाइल ऐप या ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको दिख जाएगा लिंक, आप चेक करना। जो प्राइवेट कैंडिडेट है उनका तो कोई स्कूल नहीं है, इसलिए उनके लिए मैं बता रहा हूं, उनके लिए ज्यादा कंसर्न है कि जो व्यक्तिगत परीक्षार्थी वहाँ पे जाके आप क्या कर सकते हो, आप जाके चेंज कर सकते हो अपना एग्जाम सेंटर, वहाँ पे रिक्वेस्ट डाल सकते हो। क्लियर है क्लास यहाँ तक? और जो अदर कंट्रीज अगर वो चाहे तो वो इंडिया के किसी भी डिस्ट्रिक्ट में, किसी भी जिले में आके पेपर दे सकते हैं। जो इंडिया के बाहर बच्चे हैं तो वो इंडिया अगर मान लो बाहर चले गए, वैसे अब्रोड वालों का तो कोई पेपर होगा नहीं, लेकिन कोई इंडिया का बच्चा है वो बाहर चला गया, विदेश चला गया मान लो, वैसे बहुत रेयर केस ऐसा होगा, लेकिन अगर वो चाहे तो आकर यहाँ पे पेपर दे सकता है, लेकिन बाहर देश में कोई भी एग्जामिनेशन कंडक्ट नहीं होगा। और सबसे अच्छी चीज ये रही, सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप सबके लिए कि candidate can check their location, अपना लोकेशन जो है एग्जामिनेशन सेंटर कौन सा अलॉट हुआ है आप चेक कर सकते हो help of app, mobile app application centre locator, यानी कि आप अपने ऐप एप्लीकेशन जो मोबाइल एप्लीकेशन है examination centre locator for CBSE, आप देखो ना, नाम मैं लाइट कर रहा हूं, हाईलाइट कर रहा हूं, ये है, इस ऐप को डाउनलोड करके 20 जून, ध्यान रखना 20 जून तक आप सब कुछ चेक कर सकते हो। जो एप्लीकेशन है वो आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा और ये सिर्फ और सिर्फ एंड्रॉयड एंड्रॉयड मोबाइल फोन पर ही आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। ध्यान रखना एंड्रॉइड फोन होना चाहिए, आप इस पे अपना ऐप डाउनलोड करके आप चेक कर सकते हो। Don't worry, अपना एग्जामिनेशन सेंटर आप 20 जून से पहले चेक आराम से कर लोगे। फिर भी किसी बच्चे को कोई क्वेरी अगर है तो वहां पे वो क्लास इस नंबर पे कॉल करके सुबह साढ़े नौ से लेके पांच बजे तक ऑल वर्किंग डेज के अंदर आप उनसे पूछ सकते हो। जो भी डाउट, जो भी दिक्कत होगा आप CBSE को यहां पे कॉल करो, CBSE आपको आंसर देगा। पर ध्यान रखना कि कॉल बहुत ज्यादा होगी तो have patience, ठीक है। चलो अब बात करते हैं एक्टिविटीज की। तो स्कूल जो है वो बच्चों को कांटेक्ट करेगा 3 जून यानी कल से लेकर 9 जून तक आपको कांटेक्ट कर लिया जाएगा। और जो बच्चे रिक्वेस्ट करेंगे वो 3 जून से 9 जून, मैं सब बच्चों को रिक्वेस्ट करता हूं 3 जून को ही डाल देना रिक्वेस्ट, डिले मत करना, मे बी बहुत डिले हो जाए। वैसे तो जो स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं उनका कोई नुकसान होगा नहीं, ना डिले होगा, स्कूल वालों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो खुद आपको फोन करके पूछेंगे, बट फिर भी आप अपना जो है वो चेक कर लेना। जो प्राइवेट कैंडिडेट्स हैं उनको बता देता हूं मैं, वो 11 तारीख तक यानी कि थर्सडे नेक्स्ट वीक 11 तारीख तक अपना जो एप्लीकेशन है वो दे देना क्लास। ऑनलाइन एप्लीकेशन मैंने बता दिया आपको, ऑनलाइन आपको चेक करना है ऑफिशियल साइट के अंदर, अगर आप चेंज करना चाहते हो तो। अगर आप चेंज नहीं करना चाहते तो आपका सेंटर वही होगा जहां पे आप पहले पेपर देने जा रहे थे, ठीक है। तो स्कूल जो है वो डिटेल अपलोड करेगा, ये स्कूल की बात है। उसके बाद है class information regarding uploading of information regarding change of exam centre जो है वो 16 तारीख को अपलोड कर दिया जाएगा। स्कूल टू कम्युनिकेट, स्कूल जो है वो कम्युनिकेट करेगा 16 तारीख से लेकर 18 तारीख तक के बीच about the change examination centre. तो स्कूल आपको कम्युनिकेट कर देगा, बाकी जो है आपको डाउनलोड करना पड़ेगा permission letter by the private candidates, ठीक है। तो यानी कि परमिशन लेटर आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, वो जो आप डाउनलोड करोगे ना ऑनलाइन जाके प्राइवेट कैंडिडेट्स वाले जो चेंज करेंगे उनको समझ में आ जाएगा, वहां पे एक परमिशन लेटर मिल जाएगा। मतलब कि देखो आप अपना एग्जामिनेशन सेंटर चेंज कर रहे हो तो आप CBSE को बोलो ना कि हम चेंज कर रहे हैं, ऐसा ना हो ना कोई फ्रॉडगिरी हो जाए, बाद में कोई बोले मैंने किया ही नहीं था। इसलिए school to download list for the candidates and examination matter in respect candidate appearing from the school using school log In ID sorry in ID on e Pariksha portal. तो ई परीक्षा पोर्टल में जो है वो स्कूल वाले जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं सारी की सारी इंफॉर्मेशन को। बाकी हर बच्चे जो हैं वो ऑनलाइन एप्लीकेशन पे चेक कर सकते हैं 20 जून को कि उनका डेट कौन सा मिला है, लोकेशन उनको कौन सा मिला है, वो 20 जून तक सारे बच्चे चेक कर सकते हैं। क्लियर है यहाँ तक? तो ये सारी इंफॉर्मेशन उम्मीद करता हूं काम में आएगी आपको। वीडियो को लाइक जरूर करना क्लास, और बताना कि ये इंफॉर्मेशन मैंने आपको टाइम पे दी तो आपको कैसा लगा, कुछ दिक्कत परेशानी तो बताना। और इसे प्लीज प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है, इसे सारे के सारे दोस्तों में शेयर कर दो, क्या पता किसी बच्चे को काम आ जाए, किसी बच्चे को इन्फॉर्मेशन मिल जाए। बहुत सारे बच्चे अवेयर नहीं रह पाते तो उन तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाने के लिए प्लीज इसको शेयर कर देना। Thank you very much, bye bye, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।